नमस्कार कारेक्रम्मा यहारु सबयलाई स्वागत्छा यसी साथा सुन्दर सुपनील नागरी पोखरामा बुकवाम फाउंडेशन को आईजे नामा छैठों साहित्य मोहत्सब संपर्न भाई राके कुछा शब्द, सोच, संगीत रश्रस्टा हरुको यो जमघाटमा बिविन्य साहित्य के बिदामा राष्ट्रिय तथा अंतराष्ट्रिय बेक्तित्तों हरु वाट छल्फल, विचार बीमर्श रत्तार्क बिथार्का होने छे इसता साहित्यक संम्मेलन हरु, साहित्यकार हरुका लागी कति महत्पर्न होन्छन। अनि साहित्य तिसमा पनि कविता र लोक संस्कृति कुभी सेमा आज कुरागार्न सुमन संग होनोंचा कवी तथा संस्कृति भीद तुलसी दिवस तुलसी प्रसाद जोसी बाट तुलसी दिवस बन्न वायका कवी को कविता संबंधि धार्न अरुक भांधा अली बेग लेज़ आज मलाय आति नहीं गवरभ रख खुशी पनि लागी राके कुछ वहाँ जस्तो ब्यक्तित्व लाई यो कारिक्रम मा स्वागत गार्ट पाऊंधा हिडदा हिडदय मोड मा हिड़े को बाटो नहीं मोडिये पची हिड नेको पनिके हिलाग दो रहनचा तिर्शिदा तिर्शिदै तिर्शो मा तिर्शिये को बाटो नहीं उकले पची तिर्शिने को पनिके हिलाग दो रहनचा उकलदा उकलदै उकालो मा उकले को बाटो नहीं वरले पची उकलने को पनिके हिलाग दो रहनचा वरलदा वरलदाई फेरी वरले को बाटोने उकले पचे वरलने को पनी के हिलागदो रहे नचा हिडदा हिडदाई मोडमा हिडे को बाटोने मोडिये पचे हिडने को पनी के हिलागदो रहे नचा यो कविता यहां को जीवन संग कोत्ती को मेल खांच हरेक को जीवन संग एक बा और को प्रकार ले यले मेल खांचा मेरो जिंदगी संग भने अज बड़ी मेल खांचा पहाड को औरालरो कालो धेरै हामी ले हिड्नो पर्छा लेका छों जिंदगी को बाटो र जिंदगी को रालरो कालो पनी हामी ले हिड्नो पर्छा हिड्नो पर्छा अचमत मलक्किय भाचा बने धनकुटा वड़ा धरा आनाउँदा जैले पनी सागुरी को भन्जांग हामी ले तर्णो पर्छा अनी त्यो सागुरी दिखी मुंतिर धारा पानी भन्ने ठाउँचा हामी अरु जैले पनी धरानाउदा जती बला बाटो थे न मोटर को र पईदल हिन्नु पर्थे त्यो उकालो मा घाम उदाउनु भन्दा अगारी नाई हामी चाहिं उकालो पार्गरी शक्नु पर्छा ब बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब अनि महिले बने ओर आलरो कालो कहाने रीछा जब बाटो शंगाचा मंद इस्तापना हुँचा यात्री को तब सुरू हुँचा ओर आलरो कालो को अभधारुणा यहांको यो जीवन को बाठो मा हमी एक्षिन मा होला है यहांले धेरई साहित्यक महत्सा भरू रास्चिय अंतरास्चिय मा भागलीन हुआ है कोछा अगली नेपाल मा पनी हो दैशा यहांले एउटा साहित्यकार को उन्नतिको लागी उसको प्रोच्चाहन को लागी इमहत्सा भरू लागी कतिको मातपुर्ण पाऊनुआ है कुछा मौत्सा भरू निश्ची इत्रूपमा शिर्जन्शिल वेक्ति हरू विशेश गरेरा सब्द को खेती गरने सिर्थ्रस्टा हरू को भेटकार गरने सुन्दर अवस्णर हो तेल्ले नाम तो सुनेका कृती हरू तो पड प्रतिक्स रूपले भेटकाहट गरने रा अंतर संबाद गरन पाऊने सुन्दर अवस्णर उपलब्द होंचा यहाले जस्तों अंतर राष्ट्री महत्सा भरूमा भाग लिन्दा करी यहाले ता अब नेपाली लोक्षास्कृती राफ्ना कभीता हरूलाई विश्वका दु अब राष्ट्र अरूमा पुरही सकनु भायाएको छा धरही अनुभव आसेल गरनु भायाएको छा त्यहां जादा खेरीत विविन्ना देश का मानी सरूले आफनो भासामा कभीता शुनाऊचन हलन। है ना तर तो भासा नभूजी पनी कभीतामा मानी सेक अरका देशको कुछ सरी रम आउचन तियो बाथाई देन असना उचे प्रायसके बने अजर अनुदित कविता हरु नहीं बड़ी सुनाइन चन्र सुनाईय का चन्र सुनिय का पनी चन्र ठाउँ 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 मा यो मेले उन्नाइस सो उन्नाइस से पचाशी तिर हैं भाग मा भायको उनन अन्चासों अंतरास्तिय पेन कॉंग्रेस मा आयुजय खरुको आमंत्रनमा बिशिस्ट अथिति भरस्व अभागिता जनावने आउशर मले उपलाप्द भागो थियो तियो क्रम मा त्या कोड़ा विश्व विद्याले ले विश्व विद्याले ले संबंध कोलेज होलाई अभी अभी ता बाचन को निमित्य त्या संचार का साथ सय जीवित लेखक को भी अरु शहवागी थे पंद्र जना जाती बिशिस्ट अथि अरु तिया गुंटर ग्रास्, ऑजन, सुंटाग, अलबाट, मौराविया, मौपनी नेपाल बड़ा पलोपल्ट त्यों पंद्र जना मद्य परेकोपनी थे, और अमिला को भी ता बाचन को निमित्या मंत्रन गरे पचे गोईम, जब बाचन करने ठाउम अभगेम तरह आहिजय करले अमिला क्या अन्रोद गरेवने, अहले श्रुमन ले बने जास्ताई, हमी तपायर को अनुवाद होईना तपायर को भाश कामा कविता सुन्ना चांच, महाँ साहत्य वंदा अगारी मेले सोचेगो थिये न तेसरी, नेपाली कविता बाचन गरी सके पचे तेशको असर प्रवाब्र प्रतिक्रिया, सोता हरुबाट, दर्शक हरुबाट, पाय को शुने मेचे मत्ता अचंबीत भाएं, एक कविता मा सिधा अर्थल आगे रहा, बुजी रहनों न परने रहा चारा, सब्दहरु को धोनी हरु को शंगी इतले चाहें, आपनो प्रकार को प्रवाब्र असर चाहें, सुरोथारा दर्शक लाई, पार्न स्वक्त रहा चा वनने मालाई, तियो बेला अनुबब्र अनुभूती भाय और अनी हरेग भाषा को आपने सांगितिक भिषिस्टता भाषिक धोनी को उचारन को तियो आपनो पन, मला क्या लागे हो बने कविताला जयले पनी धोनी मा उच्चरीद गरे रहा नहीं सुनाउने क्रब जे आती आवशेक रहा चाहें, तियो संस्कार, तियो संस्कृती ब बाचन को संस्कती बिकशित भायको छा वना थाले को छा आपना मात्रा है न अरुको कविता पनी बाचन गवरे रहा सुन्ने रहा सुनाउने संस्कार चाहें, बिकशित भायको मा अत्यंत खोशी भायको छाई तिसले दाईले जहिले पनी तुल्ची दाईले कविता भनी को 3V भने रहा सुन्द, वाइबरेंट रहा विजॉलाइज गर्न सथी होना पार सांदी टेस्मा जोड़तिना अउन्छा आईना, तिसली वाइबरेंट्त रहा विजॉलाइज भनी आपनी छाआज भायको छोट अरको योटा कवी था, जुन दायले चेह अती हिर्दय मा बाष्जी को चा, तियो उसको एक अंश सुनाऊना. यो समझना को समाधी वन्ने चा, तिमी नखो जमलाई बाहिर, मत तिम्रे आखा को नानी मा बशी रह चु। तिमी नखो ज मलाई बाहिर मत तिम्रह आखा को नानी मा बशी रह छू सित्तै किनरोयो मलाई समझे रह मत तिम्रह आखा को पानी मा बगी रह छू तुल सी दाइलाई आखाली निके आकाशन गर्श रस्तु सा अरको यडा कमिता पढ़ेंक शुमाईले आखा लाइचाई रक्षी को पुसंग दाजी एको तेसको दूईलाइन सुनाई देनास। सागर्म उर्लेको चाल जस्तो कष्तु कष्तु तिमृरु आखा पार दर्शी शिशीमा चलकेको रक्षी को अलमस्ती चाल जस्तो सुन्दचो अगस्ति मनिले समुन्द्र पेको, देख्तचो धरी दुखियरू रक्षिले नुहायको, तरक्को प्योनतम सेंच तिमुरा आखाको पानी, माया पनी सकिंच कते, पेर रक्षी जस्ते, के माया पनी सकिंच कते, पेर रक्षी जस्ते, के माया पनी देंच कते, देर जड़वरी जशता ही, तरह यह माया वननी चीज नि, दाई को जीवन मा, जीवन साथी भाहरा आउना सके न, अब यह जीवन साथी क्ये वर्थमा बनने हो, क्ये वर्थमा बुजनु परने हो, तरह माया गनिष्ट भाहरा, मेरो मुटू मा, और मेरो चाती मा, अजय परी छन, बसे का चन, तरह लाई बिर्षमा शकने स्थिति रहा अश्ता मोशन चाई, तरह तोलसी दिवस, या तरह संदी दिवस या जो लाम राखनो गयो उता उत्सव करूप मा, वह न, सदै जिंदरिलाई उत्सव करूप मा हेर माया था, यहाले नहीं तिसको पहिचान गरना चुक्न भायको हो की, जीवन साथी को लागी, त्यो, हुना पने सक्सा, ना हुना पने सक्सा, चुके को भने रा अनुबब मैले, गरे को भने छाईना, जिंदगी लाई जयले पनी, श्वाभावी करूप मा ग्रहन गरने बान मेरोच, तोर श्वाभिक रूपले उत्पन भायका संबन्ध हरू, रमाया का संबन्ध हरू, एक बा अरको प्रकार ले, इस्तापित नभायका होईनन, के अगाडी नवड़े का पनी होईनन, छन, रहे का छन, तर ती अब धेरे जस्तु इतियास है, बिगत भायो, तिसली महीले बहने को, मतलब, तिसलाई सही समया मा दाईले पक्रन शक्न भाया नकी, किना की कतिथाओं मा यहाले रातों फूल को कुरागरनु है कोछ, ते इक किसिम को माया थियो, कतिथाओं मा पqमकन्ये क्याम्पेस्मा पड़ाउनो हन्थिव, बर्सवाउं सम्मा, है न, त्याहां कती सुन्दरी हरुको महासमा हन्थिव, कती ले प्रस्ताव राखे, कती को लागी दाईले मन परायर कविता लेखनु है। तर मन का भावना ब्यक्त गार्न सकनु है न प्रत्यक्षिय। शाहे तेश्मा पछाडी पर्नु भाय को हो की बन्नी मातर ही मेरो नोटा मैवले जान्ना चाहेगो। जिंदगी ज्यभाय त्युभाया त्यूभाया तैसलाई पिरी न भयको बनावना सकते देना जिन्दगी जिये भाय ना तियो भाय ना तेसलाई फेरी भाय कोपनी बनावना सके देना रो हिर्दा हिर्दाई बाटामा साथी भाय संगाती अथवा भेर काथ हुंचन यात्रामा मानिश्वर कोई छुडचन जीवन में कती नारी हरुले यहां को हस्ताक छड़ लिये काशन तुम अहले मेरो शूचना चेही प्रसस्त लेनो भागो चाहाँ मोहले आठ नॉू हजार बंदा बढ़ी तब पद्वकर्न्या मा पड़ाउदा खरेने अठोग्राफ लेखे गए अचुछुछुँँद्स मौ बिद्ध्यार्थियों हरू अथवा गुरुआ हरू को बीच माल जरू निकई लोकप्रिय भायको कुरा मलाई अनुबब्स हो यहां का धेर ही पुष्ट करू अरू बार्सामा पनी पत्चीस ओटा दी बार्सामा अनुवादेद भायकाशन अमेरिका जपान मा पढ़नु जापन मा प्राध्यापन बनी गार्दू भायको कोरिया मा गार्दू भायको यह सब पे अंतरास्थी अनुभाव हासिल गारे पची रह यहां लाए अईले हम ले तेखता खेरी एतिकाब बार्सा पची योटा जुन मानिस को योटा इमेज होंचा हम रुदेश मां योटा क अगारी को परंपरागत सोच रजिस्टिकोन अंशार कभी हरु हने को चाहिं अनुत्तरदाई अथवा अभाव ग्रस्त अथवा बिमार अथवा असंतुलित जांगले या रामरोल्लुगा फार्डाल पने नो लगाउने अथवा दारी पालने अथवा गरीव या मानु भोक मारी माँ परेका हुंचन जस्तो किसें को इमेज बने को छाने तो गलत्त हो स्वाइम लेखक कभी हरु लेपनी कठा नाटक आदी लेखताखरी त्यस्ते ही कभी हरको चित्रन गरे रखे का छन बने हामराई कभी लेखक हरु लेपनी एक बाह अरक प्रगाल यो कभी उने वि पर्षा आज को कभी कभी मात्र नवायर रवड़ नागरीको और नागरीको उसको जब्यविन्न पोमई कारुश उल्ले वहंद गर्नो पर्षा गवर्षा आज का कभी लेखक लाई ग्रहन गरदार इमेज बनाऊदा अब त्यो कुर यालाई बिदा देयर नया शोच अब करको पनी आपने परकार को जिंदगी रस्तापी धंगली बासन सक्चन और अनी विशिष्ट नागरिक को रूप मा भूमी का निर्वाग वर्शंद उसको शम्मंद समा अलग्य कोईन उसको शमा संबद्ध भायर परिवार संबद्ध भायर देश संबद्ध भायर अथवा यो दांगली बुजन परचा वनने पक्षे माच्वा तुलसी दिवस दाइसंगा मा घंटों कुरागर न मले चाहानाचा तर अफसोस एती छोटो कारेक्रम छा कविता बास्तव मा जीवन को बास्तविकता संगा जुडियेको बीसोंचा वा कल्पनामा लेखियेका कविता हरू बीसोंचा दाइक कविचार मा अब शाहित्यलाई कवितालाई या स्वर्जनाकान बीदालाई जीवन संगा नजोडेर अलग धंगले हरने दिष्टिकोन संगा अमलेख पावनु परचा जीवन संगा प्रतेक्से रुपले मात्यों अभिन्न धंगले संबंधित हुंचर हरे कविले कल्पनासिल्तामा भंदा अनुभुत जन्य आफनो अनुभब बात उत प्राप्त भायको जुन अनुभुती जन्य तो मैंलाई अनुभब भन्नुस अनुभुती भन्नुस संबेदरा भन्नुस या भाब भन्नुस तो चंग प्रतेक्से रुपले संबंदेध हुंच कभी तामा कलात्मक प्रस्तते होना जरूरी छो और कभी तामा त्यो समाज त्यो बेक्ति को जिन्दगी और त्यो समाज को इस्तिती रावस्ता तमेले थाई न पाई करना आऊंच प्रतेक सिरूपले आऊंच यह कुछ अमी सानु छदाखेरी लोग गीत अरु जो निया हाले क्ताँ ओम में संकलनगार्ण हैरा चाही बजन थाले कांची मठेंग्टैंग्स अरको राट रीटिं रीटिंग नघ लाइनायों बिनायोली मनवेरा चनायों म युच बरामी संकलनगर्दाखेरी यह पाले को उमेयर कती जति थियू 20-20 वार्षा रभ मुवले जत्तेयों वे लामा यह पहला चाहिए लोगीत गावने अनि लोगीत लाइ हमारे सांसकतिक कारीकम हरुमा लोगीत को उपयुग गरने लोग नाचर को प्रयुक गरने त्यान लाइ बिस्तारीद गरने पची गरेश्न भ्याख्या गरने सामाजिक आ मत्तु पुरूण पुकु अन्यातों नहीं को स्फ्रशंगिया गरन 750 रंधीघ्या है गीत लाइचे हमेले सहाज्रा सरल धंगाने मन राजन को साधन को रुपमाते बरता भुजयू। हम रो जस्तु देश मा जांका बाउशंखिक जनता हरू अजयी पनी पूर्ण रुपमाते शाक्षर चाहिनां त्यो ठाउमा तेस देश का मानिस ले आपना मन का कुरा उन मुक्त रुपले अभिवेक्त गरनी मुल माद्यम भने को तो गीत ही हो जीू। लो गीत ही होने घास दाउरा मात्रे है नियू। धीकी जातो मात्रे है हो नियू। कलम, कापी छलांदा खेरी पनी, ईक बहा और को प्रकार ले अफुलाई चित्त भुजे कोबा चित्त नभुजे कोबा चुकता हरुला अवेक्ति करने माध्धेम ता लोग गीत ही होनी लोग गीत लाई ब्याक्या गरता बुझन पने हमें अरुचांगे अज़स्तो यही तमेले रिठिंग रिठिंग को कुरा गरनुपरू त्या खोला करें अज़स्तो लागें यथार्थमा सप्रसंग ब्याक्या गरनुपरू तो द्याइन गीतले यो देश को भाउगलिक इस्तिति यो देश को हावापानी यो देश को जिविका को मांचे को जिविका को आधार औनि है विकास का बिभिन प्रभिदी हरुले उपिक्त धंगले पायको इस्तितिलाई प्रष्ट रुकमा तेले ब्यक्त गर चा किना तो खुला पारी माया लाए पटक पटे जानुपरू भेटनुपरू परू तर तो बाट जाने बाटो सुभिदार जनक चाहिना बने तो जाना सकता ही नहीं तो अब किना बने अनि बर्खा लागने पर पर पर्यू अनि उल्लि के अनुपरू खेती पाती मा ब्यक्त भाहरा ते पानी पर ने विवेलामा उप गर्नष्वाकरे बनत भाहरे मुदाय को अर्त उक्या बने शिचाहिको व्यवस्तारामरो ँछ्यना बंने कुरा प्रस्ट शंग दीखिन जो दोस्रो पारी पटी ज बेटना जाना आउना पाहूने कुरा आरो आवा अजगाडा आउना अपना मतल मक्की भनी राचु बने दुईलाइन गीत मा यो देश को मानिश को जिविका को आधार लाई गुणस्तर संपन्न तुल्याउन को निमित्त आवासे जती पनी साधन हरुचाने त्यो विकास नभ तुल्भूलागर्च भाईगाए हाई राणा लो एर्नुस कुन्छाई नयाम केरे आदुनिक गित्कार ले लेखे को भन्दा यो कम छा ब्याना पख जुल्गाने घामलाई डालाना इस्तिराना मने कौस्त बिम्ब छा एर्नुस्त त्यानेरी रभ बिम्ब लग संदोड़ ले जोड दिनहंचे का विकारोँ निस्त रूहां день को जुल्गाभ पुकाले रे जुण्दाई दान को ठाको घलाम घ्छी र्हिर नो अधियो आफू जुद्ये को आपनाई कोठा को किलावा जिन्दगी लुगाभय मिलाए र बेला अंसार स्यूनु र शिलावनो हुन्थ्यो नमिले उधारे र पूरे जिन्दगी धागो निकाल दई शियो ले कोईची ले आपनाई हात्मा आपईले कात्नो रच्छाट्नो पनी हुन्थ्यो या सुची कार कहां गयर जिन्दगी केही समय फेरी लुगा कई खात्मा पल्टी निदावनो पनी हुन्थ्यो जिन्दगी लुगाभय फुकादे र शुन्जावनो हास तोल्ची दिवस्त है, यह उत्षा यहाले हमरा समाज लाई, हमरा कवी लाई, हमरा लोक सास्कृती बीधरु लाई, सदे दिने जानु हला, यहां को यह अनुभाफ, यह ज्ञान को भंढार, यह देश का भावी पुस्ताले, सदे उपभोग गरना पाई रहून, यहाले य तर्णिवाद राभार प्रकट करना चाहाचु।